हेलो बच्चों, मैं मैट्रिक गुरु Manoj sir, Manoj academy Benipatti में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग वर्ग दस के गणित का अध्याय पाँच का समानांतर श्रेणी का अध्ययन करेंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। समानांतर श्रेणी के अंतर्गत हम लोगों का जो एनसीईआरटी का किताब है उसमें अध्याय पाँच के पाँच है और पेज नंबर एक सौ दो। सबसे पहले हम लोग कुछ संख्याओं पर गौर करते हैं। यहां देख रहे हैं दो, पाँच, आठ, ग्यारह, चौदह। हम दो में प्लस तीन करते हैं, तीन का योग करते हैं तो हम लोग पाँच पे पहुंचते हैं। यहाँ भी तीन जोड़ते हैं तो वहाँ पहुँचते हैं, फिर यहाँ तीन जोड़ते हैं वहाँ पहुँचते हैं, फिर यहाँ, कहने का मतलब तीन तीन हम योगफल करते हैं तो अगली संख्या पर पहुँचते हैं। ठीक इसे अनुमान लगा सकते हैं, चौदह में जब हम सब तीन जोड़ेंगे तो चौदह और तीन सत्रह पे पहुँचेंगे, फिर इसमें अगर हम तीन जोड़ेंगे तो बीस पर पहुँचेंगे। तो इस तरह हम देखते हैं कि यह दिया हुआ संख्या एक निश्चित संख्या के योग के बाद अगली संख्या प्राप्त होता है। इसी तरह अगले संख्या पर जब हम गौर करते हैं तो देखते हैं कि प्रत्येक संख्या में दो दो का डिफरेंस है। हम पिछली संख्या से दो घटा देते हैं तो अगली संख्या पे हम लोग पहुंच जाते हैं। तो इसी तरह हम तीसरा में भी देखते हैं, यहाँ इसको दो से गुना करते हैं तो चार पे पहुंचते हैं, फिर अगली संख्या पहुंचने के लिए पिछली संख्या में दो से गुना किया जाता है, फिर अगली संख्या पहुंचने के लिए हमें दो से गुना किया जाता है। तो हम यहाँ देख रहे हैं कि हम जितने भी संख्या लिए हैं वह सभी संख्या किसी न किसी निश्चित नियम के अनुसार व्यवस्थित है। तो आइए हम इसी का अध्ययन करते हैं। सबसे पहला हमारा प्रश्न है अनुक्रम। अनुक्रम किसे कहते हैं? तो अनुक्रम संख्याओं का वह समुच्चय है जो किसी निश्चित नियम द्वारा निश्चित क्रम में व्यवस्थित होता है, अनुक्रम कहलाता है। संख्याओं का वह समुच्चय जो किसी निश्चित नियम के अनुसार निश्चित क्रम में व्यवस्थित किया जाता है, अनुक्रम कहलाता है। जैसे यहां हम देख रहे हैं, सॉरी ये गलत हो गया है, ऊपर देखते हैं जो निश्चित क्रम के अनुसार व्यवस्थित है। तो अनुक्रम का परिभाषा संख्याओं का वह समुच्चय जो एक निश्चित नियम के अनुसार व्यवस्थित किया जाता है, अनुक्रम कहलाता है। अनुक्रम के बाद अब हम लोग अपना चैप्टर समानांतर श्रेणी, जिसे हम एपी के नाम से भी जानते हैं। चलिए कुछ संख्या पे हम लोग गौर करते हैं। यहाँ पहला उदाहरण हम लोगों का है दो कॉमा सात कॉमा बारह कॉमा सत्रह डॉट डॉट डॉट। यहाँ हम देखते हैं दो में पाँच जोड़ दिया जाता है तो हम अगले टर्म पे पहुँचते हैं। इसी तरह सात में फिर हम पाँच योग करते हैं तो अगले टर्म पर हम लोग पहुँचते हैं। इसी तरह फिर पाँच जोड़ते हैं तो अगले पद पे हम लोग पहुँचते हैं। तो समानांतर श्रेणी संख्याओं का एक ऐसी सूची जिसमें प्रत्येक पद प्राप्त करने के लिए ठीक पिछले पद में, संख्याओं की एक ऐसी सूची जिसमें प्रत्येक पद प्राप्त करने के लिए ठीक पिछले पद में एक निश्चित संख्या जोड़ दिया जाता है, समानांतर श्रेणी कहलाता है। संख्याओं का एक ऐसा समूह जिसमें पिछला पद प्राप्त करने के लिए अगले पद में एक निश्चित संख्या जोड़ा जाता है, समानांतर श्रेणी कहलाता है। जैसे हम लोग देखें यहाँ यहाँ माइनस पाँच का योग करेंगे तो हम लोग बीस पे पहुँचेंगे, फिर यहाँ माइनस पाँच का योग करेंगे तो पंद्रह पे पहुँचेंगे, इसी तरह यहाँ माइनस पाँच का योग करेंगे तो दस पे पहुँचेंगे। तो इस दोनों उदाहरण में हम देखते हैं कि अगले पद प्राप्त करने के लिए पिछले पद में एक निश्चित संख्या जोड़ दिया जाता है। तो इस तरह के संख्या समुच्चय को ही हम लोग समानांतर श्रेणी कहते हैं। जिस निश्चित संख्या को, जिस निश्चित संख्या को जोड़ा जाता है उसे हम, जिस निश्चित संख्या को जोड़ा जाता है उसे हम एपी का सार्व अंतर, एपी का सार्व अंतर कहते हैं, जिसे कॉमन डिफरेंस के नाम से भी हम लोग जानते हैं। जिस निश्चित संख्या को जोड़ के हम अगले पद की प्राप्ति करते हैं उसे सार्व अंतर या पद अंतर, दूसरा नाम पदांतर, पदांतर के नाम से भी हम लोग जानते हैं। सार्वांतर को डी द्वारा सूचित किया जाता है। आपसे पूछ पूछ सकता है कि सार्वांतर को अंग्रेजी के किस किस अक्षर से सूचित करते हैं? सार्वांतर को हम लोग डी अक्षर से सूचित करते हैं।
इस सर्वांतर का मान धनात्मक भी हो सकता है, ऋणात्मक भी हो सकता है और शून्य भी हो सकता है। आपसे पूछ सकता है कि समानांतर श्रेणी में सर्वांतर का मान होता है धनात्मक, ऋणात्मक, शून्य, इनमें सभी। तो मेरे प्यारे बच्चे, आप लोगों को जवाब देना है इनमें सभी, क्योंकि सार्वांतर का मान धनात्मक भी हो सकता है, ऋणात्मक भी हो सकता है और शून्य भी हो सकता है। एपी का प्रत्येक सदस्य, एपी का प्रत्येक सदस्य, प्रत्येक सदस्य, एपी का प्रत्येक सदस्य पद के नाम से जाना जाता है। एपी का प्रत्येक सदस्य पद के नाम से जाना जाता है, जिसे हम T1, T2, T3, T4 या A, A A two, A three, A four इत्यादि के नाम से जानते हैं। हमें याद रखना है, एपी का प्रत्येक संख्या पद के नाम से जाना जाता है। एपी का प्रत्येक संख्या पद कहलाता है, जिसे हम T1, T2, T4 या A, A2, A3, A4 द्वारा सूचित करते हैं। चलिए आगे, अगला हम लोगों का है परिमित एपी। अगला हम लोगों का है परिमित एपी और अपरिमित एपी। परिमित एपी किसे कहते हैं और अपरिमित एपी किसे कहते हैं? तो जिस एपी में सदस्यों की अंतिम संख्या हमें ज्ञात होती है, अर्थात जिस एपी में सदस्यों की संख्या निश्चित होती है उसे हम परिमित एपी कहते हैं, तथा जिस एपी में सदस्यों की संख्या निश्चित नहीं होती है उसे हम अपरिमित एपी कहते हैं। चलिए यहाँ उदाहरण से देखते हैं। हम लोग को यहाँ पहला उदाहरण है जिसमें पहला पद, दूसरा पद, तीसरा पद, चौथा पद, इसमें कुल पदों की संख्या निश्चित है, जिसका अंतिम पद 18 है। अतः इसे हम कह सकते हैं कि यह हमारा परिमित एपी है। इसी तरह जिस एपी का अंतिम पद ज्ञात नहीं होता है, अर्थात जिस एपी में, में सदस्यों की संख्या निश्चित नहीं होती है, उसे हम अपरिमित एपी कहते हैं। प्यारे बच्चों, आपसे ऑब्जेक्टिव पूछता रहता है कि जिस श्रेणी या जिस एपी में सदस्यों की संख्या निश्चित हो, अर्थात जिस एपी का अंतिम पद प्राप्त हो, उसे हम कौन सा एपी कहेंगे? तो हम लोग हमेशा याद रखें उसको हम लोग परिमित एपी कहेंगे। क्या कहेंगे? परिमित एपी कहेंगे। और जिस एपी में सदस्यों की अंतिम संख्या, अंतिम संख्या हमें ज्ञात नहीं हो, अर्थात जिनमें हम सदस्यों की संख्या गिन नहीं सकते हैं, उसे हम कौन सा एपी कहेंगे? अपरिमित एपी कहेंगे। क्या कहेंगे? हम लोग अपरिमित एपी कहेंगे।
चलो मेरे प्यारे बच्चों, अब हम लोग आगे थोड़ा सा पढ़ते हैं। चलिए अब हम लोग समानांतर श्रेणी के कुछ महत्वपूर्ण सूत्रों को जानते हैं। सबसे पहला हमें पढ़ना होता है एपी का व्यापक पद। एपी का व्यापक पद जिसे एन या टीएन के नाम से हम लोग जानते हैं। मेरे प्यारे बच्चों, आप हमेशा याद रखिएगा, समानांतर श्रेणी में हमें किसी भी श्रेणी का प्रथम पद और सार्व अंतर ज्ञात होता है तो एपी के हम कोई भी पद ज्ञात कर लेते हैं। ऐसे यदि यदि एपी का प्रथम पद ए तथा सार्व अंतर सार्व अंतर डी हो तो पहला पद टी वन बराबर ए होता है। इसी तरह दूसरा पद टी टू बराबर ए में एक ठो डी जोड़ देंगे। इसी तरह हम तीसरा पद ए में एक डी और फिर एक से डी जोड़ देंगे तो हो जाएगा ए प्लस टू डी। इसी तरह अगर हमें चौथा पद निकालना होता है, टी फोर निकालना होता है, तो प्रथम पद में एक दो प्लस तीन, कहने का मतलब ए प्लस थ्री डी जोड़ देंगे। यहाँ गौर करने की बात है कि एपी का कोई भी पद निकालना हो, जो पद निकालना होता है उसमें प्रथम पद में उससे एक कम डी जोड़ दिया जाता है। तो इसी तरह मेरे प्यारे बच्चों, अगर हम लोगों को कोई कहे कि एपी का एपी का टी एनवा पद निकाले या ए एनवा पद निकाले तो क्या होगा, ए प्लस एन से एक कम, मतलब एन माइनस वन डी। यही हम लोगों का एपी का एपी का व्यापक पद कहलाता है। मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग इस सूत्र को याद रखेंगे। हम लोगों का एपी के अंतर्गत सूत्र क्या बनता है, ए एन या टी एन बराबर A plus N minus one into D. A plus N minus one into D. T N या ए एन को हम लोग क्या कहते हैं, एपी का एनमा पद, जिसे एपी का व्यापक पद के नाम से भी जाना जाता है। इसी तरह अगला सूत्र हम लोगों को है, अगला सूत्र है हम लोगों का किसी एपी के एन पदों तक का योग, जिसे एस एन के नाम से हम लोग जानते हैं, किसी एपी के प्रथम एन पद तक का योगफल जिसे हम लोग एपी के नाम से जानते हैं, तो इसका सूत्र होता है एस एन बराबर एन बट्टा two into A plus A N. S N बराबर एन बट्टा two into A plus A N, कहने का मतलब उस एपी का प्रथम पद और अंतिम पद। मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग पीछे ही अभी पढ़े हैं, ए एन बराबर, ए एन बराबर होता है A plus N minus one into D. तो हम लोग यहाँ लिख सकते हैं एस एन बराबर एन बट्टा टू प्रथम पद, और ए एन के बदले हम लोग क्या लिख सकते हैं, A plus N minus one into D. तो हम लोगों का सूत्र हो जाएगा एस एन बराबर एन बट्टा टू इंटू ए और ये two A plus N minus one into D. तो देखो बच्चों, हम लोगों को किसी एपी का एन पद तक का योगफल निकालना हो तो हम लोगों को दो सूत्र होता है। एक सूत्र है हम लोगों का एस एन बराबर एन बट्टा two into A plus A N, या दूसरा सूत्र हम लोगों का है एस एन बराबर एन बट्टा two two A plus N minus one into D. इस सूत्र से हम लोग एपी का प्रथम एन पदों तक का योगफल ज्ञात कर सकते हैं, और इस ए एन वाले सूत्र से हम लोग किसी एपी का एनमा पद ज्ञात कर सकते हैं। इसी तरह हमारा तीसरा बात, तीसरा है यदि ए कॉमा बी तथा सी एपी का कोई तीन क्रमागत क्रमागत पद हो तो ए बी सी एपी का कोई तीन क्रमागत पद हो तो बी बराबर होता है ए प्लस ए प्लस सी बट्टा टू। इसी को हम लोग आगे बढ़ाएंगे तो हो जाएगा टू बी बराबर A plus C, two B बराबर ए प्लस सी। मेरे प्यारे बच्चों, समांतर श्रेणी के अंतर्गत हमें यही तीन महत्वपूर्ण सूत्र याद रखना होता है और हम इन्हीं तीनों सूत्रों के आधार पर समांतर श्रेणी के हम सभी सवालों को सॉल्व करते हैं। आज के लिए हम लोग इतना। हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग मन लगा के पढ़ते होंगे, मस्त होंगे और मिशन 2024 की जो तैयारी है उसमें आप लगे होंगे। अगर यह वीडियो पसंद आया तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। जय हिंद।